कांग्रेस में रहा है, वो फिर बाद में उसने कांग्रेस छोड़ी है और अलग पार्टी बनाई है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी उसी कड़ी में आते हैं, क्या अलग पार्टी बनाएंगे? आनंद सिंह दांगी कांग्रेस के साथ रहेंगे या भूपेंद्र सिंह हुड्डा की नई पार्टी के साथ जाएंगे? भूपेंद्र सिंह हुड्डा कांग्रेस छोड़ते हैं तो बेशक छोड़ दे, मैं कांग्रेसी हूँ, आनंद सिंह दांगी कांग्रेस में रहेंगे।
नहीं, बीरेंद्र सिंह में अगर कहीं कोई अक्षमता होती तो बीरेंद्र सिंह उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में इस प्रदेश का मुख्यमंत्री हो। आप जबरदस्ती क्यों कर रहे हो भूपेंद्र सिंह हुड्डा के अलग से पार्टी बना?
हुड्डा के पिताजी की डेथ हुई तो उनकी डेड बॉडी को जानबूझ के दो दिन घर में रखा ताकि इनका अंतिम संस्कार दिल्ली किया जा सके।
आखिरी टाइम है om parkash chautala का।
नमस्कार, मेरा नाम है Rahul Arya और आप देख रहे हैं Rebel Reporter. मेरे साथ हैं पूर्व मंत्री, पूर्व विधायक और फिलहाल कांग्रेस के नेता आनंद सिंह दांगी। दांगी साहब के बारे में या उनकी इनके बारे में कोई ज़्यादा भूमिका बनाने की या बताने की ज़रूरत नहीं है। दांगी साहब चार दफ़ा महम से विधायक रहे हैं, मंत्री भी रहे हैं हरियाणा सरकार में। राजनीति के अंदर जब कोई घटना होती है तो उसका प्रभाव और उसकी परिस्थितियों पर चर्चा शुरू हो जाती है। पंजाब के अंदर राजनीतिक घटनाक्रम घटा, अमरिंदर सिंह को हटाया गया तो हरियाणा के अंदर भूपेंद्र सिंह हुड्डा के संदर्भ में चर्चाएं शुरू हो गई। दूसरी घटना, जींद के अंदर जो रैली हुई इंडियन नेशनल लोकदल की, उसके अंदर Chaudhry Birender singh ने पहुंचकर सबको चौंका दिया। और तीसरी सियासी घटना, ऐलनाबाद जो उपचुनाव है उसकी तारीखों का ऐलान हो चुका है। कुछ इन्हीं मुद्दों के आसपास दांगी साहब से चर्चा करेंगे मौजूदा राजनीतिक हालातों पर। पिछली दफ़ा जब हम दांगी साहब से मिले तो हमने महम कांड के ऊपर interview किया था, साक्षात्कार किया था, और वो अगर आपको सुनना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसको डाल रहा हूँ link को, आप युवा बोलेगा पर उसको सुन सकते हैं। तो दांगी साहब से चर्चा शुरू करते हैं, साक्षात्कार शुरू करते हैं, तमाम जो राजनीतिक घटनाक्रम आजकल चल रहा है उस पर उनकी राय जानने की कोशिश करते हैं। दांगी साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद भाई साहब, thank you.
दांगी साहब, पंजाब के अंदर सब कुछ ठीक चल रहा था, कैप्टन अमरिंदर सिंह को हटाया गया, सिद्धू के लिए ज़मीन तैयार की गई, सिद्धू की बात नहीं बनी। उसके बाद रंधावा के रंधावा का नाम सामने आया, रंधावा की बात नहीं बनी, फिर चरणजीत सिंह चन्नी को बना दिया गया। क्या जो कांग्रेस आला कमान है उसके इस फैसले को किस नज़र से देखते हैं?
देखो, चन्नी को चीफ मिनिस्टर बनाना मैं बहुत ठीक समझता हूँ। सारे हालात को देखते हुए अगर कैप्टन साहब को वहाँ से हटा दिया गया था तो उसके बाद जो चन्नी को चीफ मिनिस्टर बनाया मैं उसका समर्थन करता हूँ, क्योंकि इसमें एक सेकुलरिज्म की बात सामने आती है। हर तरह से किसी एक गरीब घर का पैदा हुआ व्यक्ति, गरीब नौजवान, शेड्यूल्ड कास्ट से संबंध रखता हुआ किसी प्रदेश का मुख्यमंत्री बनता है तो वो एक बहुत बड़ा फैसला पार्टी की तरफ से किया गया, उसका मैं समर्थन करता हूँ।
तो आप जो कैप्टन अमरिंदर सिंह हैं, पुराने नेता हैं, उनको हटाने का भी समर्थन करते हैं?
नहीं, वो एक बहुत सुलझे हुए नेता हैं, कांग्रेस पार्टी के स्तंभ हैं, मैं कहूँगा।
जी।
उनके साथ ऐसा नहीं होना चाहिए था। बीच में एक महत्वाकांक्षी आदमी आने की वजह से सारा माहौल ख़राब हुआ और उसका नतीजा आज हमारे सामने भी आ गया। पहले चीफ मिनिस्टर का उम्मीदवार, फिर उसके बाद पार्टी अध्यक्ष बनने वाली बात है, फिर अगर चन्नी चन्नी को चीफ मिनिस्टर बना दिया तो उसमें फिर इंटरफेरेंस करने की बात, मेरे कहने से मंत्री नहीं बने, मेरे कहने से डिपार्टमेंट नहीं दिए गए, मेरे कहने से ऑफिसर्स की अपॉइंटमेंट नहीं कर गई। ये सारे अधिकार पार्टी अध्यक्ष के नहीं होते। ये जो चीफ मिनिस्टर होता है और सरकार होती है वो उसके दायरे की बातें हैं। पार्टी अध्यक्ष का काम है पार्टी के संगठन को मजबूत करना, पार्टी की मजबूती के लिए काम करना, लेकिन सरकार चलाना मुख्यमंत्री का काम होता है और जो मुख्यमंत्री जो करता है वो उसके ही पावर का और दायरे का काम है, उसमें डिस्टर्बेंस कोई भी करेगा तो उसका नुकसान होगा। और यही आज कारण है कि इतना महत्वाकांक्षी आदमी जो सिद्धू साहब आए, जिसका इतिहास भी पहले से ही काफ़ी, कभी बीजेपी में, कभी आपकी बात करते हैं, कभी मतलब अपने ही बारे में अपने से बाहर जो व्यक्ति ना निकले वो राजनीति में कभी कामयाब नहीं होता, वो खराब ही करता।
पहले बीजेपी में थे,
और उसने आज कांग्रेस पार्टी को इस तरह के हालात पैदा करके ख़राब किया है।
सब ठीक चल रहा था, फिर कांग्रेस हाईकमान को आ बैल मुझे मार, इसकी क्या ज़रूरत थी?
देखो, कोई समय होता है, समय परिवर्तनशील है और उस समय के अनुसार एमएलएज की कैप्टन साहब से मुखालफत होना, उस हालात में हाई कमांड ने सोच विचार करके काम किया होगा, लेकिन ऐसे आदमी को पार्टी अध्यक्ष बनाना मैं ठीक नहीं समझता, चाहे कोई इस बात से कोई खुश हो चाहे नाराज़ हो। ये एक बहुत घातक फैसला था जो बीच बीच में भी धमकी देता रहा है, ईंट से ईंट बजा दूंगा, ये कर दूंगा, ये करने वाली कुछ नहीं होती। आज अगर पार्टी हाई कमांड उसकी छुट्टी कर दे तो कल अकेला रह जाएगा। और ये और ये आज करने की ज़रूरत है।
उसने तो इस्तीफा दे ही दिया।
ये तमाशा नहीं होती राजनीति, सरकार चलाना एक तमाशा नहीं होता।
जी।
ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी के साथ, जिसके साथ लाखों करोड़ों लोग जुड़े होते हैं, उनकी भावनाएं जुड़ी होती हैं, उसमें एक आदमी की महत्वाकांक्षा पूरी करी जाए और वो व्यक्ति हर तरह से मतलब अपने आप को सुप्रीम मान करके चलने की कोशिश करे, वो कभी कामयाबी नहीं होती। और ये आज इसने इस्तीफा दे दिया, ठीक है, और पार्टी ने एकदम से इसको स्वीकार करके इसको साइड पास कर देना चाहिए।
दांगी साहब, महत्वपूर्ण सवाल है कि पंजाब में कैप्टन अमरिंदर सिंह को कांग्रेस आला कमान ने हटाया। चर्चाएं हरियाणा में शुरू हुई कि जिस तरह कैप्टन साहब को दरकिनार किया गया उसी तरीके से भूपेंद्र सिंह हुड्डा को किया जाएगा। क्या दोनों की तुलना की जा सकती है?
नहीं, Bhupinder hooda हमारे बहुत सीनियर नेता हैं, पब्लिक के आदमी हैं। हरियाणा प्रदेश प्रदेश के विकास में, विकास करने में, चहुमुखी विकास विकास में Bhupinder hooda का एक बहुत बड़ा नाम है। दस साल चीफ मिनिस्टर रहे। प्रदेश ने जिस प्रकार से हर सफियर में, हर लाइन में जो तरक्की करी, वो कभी भुलाई नहीं जा सकती। वो चाहे किसी भी लाइन में आप जो भी चर्चा करेंगे उसमें बिल्कुल साफ स्पष्ट है। चहुमुखी विकास, चाहे बच्चों के रोज़गार की बात है, चाहे और इंस्टीट्यूशंस खड़ी करने की बात है, पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर पूरे प्रदेश का बढ़िया ढंग से लोगों की भावना अनुसार खड़ा करने की बात है, एजुकेशन की बात है, हेल्थ के बारे में मेडिकल कॉलेजेस की बात है, मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ की बात है, यानी कि जो जो जनता को जो चाहिए उस हिसाब से Bhupinder hooda ने इस प्रदेश के अंदर सब तरह से काम करके प्रदेश को ऊंचाइयों पर ले जाने का काम किया।
बहुत काम किया हुड्डा साहब ने।
तो इसमें मैं कह सकता हूं कि इसमें किसी को कंपैरिजन करने की ज़रूरत नहीं है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा अपने आप में एक बहुत बड़े नेता हैं और जिसने हरियाणा प्रदेश के लिए बहुत कुछ किया है।
नहीं, सवाल ये था कि आला कमान जिस तरीके से कैप्टन साहब को दरकिनार किया, क्या भूपेंद्र सिंह हुड्डा को भी इसी तरीके से किया जा सकता है?
क्यों Bhupinder hooda ने ऐसा क्या काम कर दिया जिसकी वजह से दरकिनार किया जाए Bhupinder hooda? जो व्यक्ति लोगों के दिलों में है, जो लोगों की भावना अनुसार जिस व्यक्ति ने काम किया है, इस तरह के अगर फैसले लिए जाएंगे तो पार्टी के हित की बात नहीं है, सबके नुकसान की बात है। और भूपेंद्र सिंह हुड्डा एक सॉलिड आदमी है और जिसने प्रदेश का विकास किया है, जनता की भावनाओं के अनुसार काम किए हैं, ऐसे फैसले किसी के भी हित में नहीं होते।
दांगी साहब, आप इसी से जुड़ा हुआ सवाल पूछता हूँ। आपने जब कांग्रेस ज्वाइन की तो Rajiv Gandhi जी के सुरक्षा और भरोसे के आधार पर कांग्रेस आपने ज्वाइन की थी।
बिल्कुल, मेरा वो वक्त ऐसा था कि हमें किसी के सहारे की ज़रूरत थी, क्योंकि हमारे ऊपर हर तरह से बड़े बड़े केस मंडे जा रहे थे।
घर पर फायरिंग करके मारने की भी कोशिश करी गई थी। जिस वक्त हमें ज़रूरत थी उस वक्त Rajiv Gandhi जी हमारे महम में आए, हमारे घर पर आए और जिस प्रकार की ताकत और हिम्मत उन्होंने यहाँ करके दी, ऐसे नेता बहुत कम हैं, कम क्या है ही नहीं, जो दूसरे के दुख दर्द को अपना दुख दर्द मान करके चलें। Rajiv Gandhi एक ऐसी शख्सियत थी जिसने एक बिल्कुल अननोन आदमी, मैं तो एक छोटा सा आदमी था, एक महम तक ही सीमित था, उससे बाहर नहीं, लेकिन मेरे ऊपर भी जब दुख तकलीफ संकट की कोई बात आई तो दिल्ली से उठ करके सारी पूरी कांग्रेस पार्टी को लेकर के और आ करके जब सारे हालात देखे तो यहाँ पर कह के गए थे कि आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, कल पार्लियामेंट में देखना क्या होगा, पार्लियामेंट नहीं चलेगी जब तक इस बात का समाधान नहीं होगा। और उन्होंने वही करके दिखाया। om parkash chautala को भी रिजाइन देना पड़ा और चौधरी देवीलाल को भी उप मुख्यमंत्री पद से छोड़ करके लोगों के बीच में, लोगों के बीच में क्या धरती पर आकर के बैठना पड़ा। तो ऐसे व्यक्ति कम ही पैदा होते हैं। Rajiv Gandhi का जाना इस देश के लिए, हमारे लिए ही नहीं, पूरे इस देश के लिए, जन जन के लिए बहुत मतलब अनरिपेयरेबल लॉस रहा है।
नुकसानदायक। दांगी साहब, आपने बताया कि आपने जो कांग्रेस ज्वाइन की वो Rajiv Gandhi जी के भरोसे पर की थी। कांग्रेस की एक परंपरा रही है, चाहे वो चौधरी बंसीलाल जी हों या चौधरी भजन लाल हों, जो भी मुख्यमंत्री कांग्रेस में रहा है वो फिर बाद में उसने कांग्रेस छोड़ी है और अलग पार्टी बनाई है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी उसी कड़ी में आते हैं, क्या अलग पार्टी बनाएंगे?
Bhupinder hooda ने ना पार्टी बनाई है और ना पार्टी बनाने की उम्मीद है। और भूपेंद्र सिंह हुड्डा का खून ही कांग्रेसी है। उनके दादाजी, उनके पिताजी बहुत बड़े फ्रीडम फाइटर रहे हैं। देश की आज़ादी में अनेकों यातनाएं, आठ आठ जेल काटी हैं चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के पिताजी ने। तो उस खून में जो आदमी रंगा है, रमा है, तो उसके बारे में दूसरी बात सोचना ही मैं समझता हूँ कि ठीक नहीं है।
देखिए, राजनीति में कुछ भी हो सकता है, पार्टी भी बन सकती है। कभी चौधरी बंसीलाल कांग्रेस के लंबे वक्त तक सीएम रहे, फिर अलग पार्टी बनाई, फिर भजनलाल जी लंबे वक्त तक कांग्रेस में सीएम रहे, फिर उन्होंने भी अलग पार्टी बनाई। तो Bhupinder सिंह हुड्डा अगर कांग्रेस हाईकमान उनकी अनदेखी करता है, जिस तरीके से मैं कह सकता हूं कि की जा रही है, तो इन हालातों में क्या पार्टी अगर नहीं बनती है, मानिए अगर पार्टी Bhupinder सिंह हुड्डा नहीं बना रहे हैं, तो आनंद सिंह दांगी कांग्रेस के साथ रहेंगे या भूपेंद्र सिंह हुड्डा की नई पार्टी के साथ जाएंगे?
मैं इस बात को मानता ही नहीं कि Bhupinder Hooda अलग से पार्टी बनाएंगे। कांग्रेसी हैं, कांग्रेस में रहेंगे। हम सब मिलजुल करके हरियाणा प्रदेश में कांग्रेस पार्टी को मजबूत करके आने वाले समय में, आने वाला समय हरियाणा प्रदेश में कांग्रेस पार्टी का होगा और कांग्रेस पार्टी का राज तीन साल के बाद जब भी इलेक्शन होगा तो मजबूती के साथ कांग्रेस पार्टी आगे निकल करके आएगी। हरियाणा प्रदेश में किसी प्रकार का कोई विवाद नहीं है, पूरी पार्टी एक है, सब मिलजुल करके पार्टी की मजबूती के लिए काम कर रहे हैं।
तो हुड्डा साहब तो प्रदेश अध्यक्ष बदलना चाहते हैं।
नहीं, बिल्कुल गलत है। हुड्डा साहब ने खुद कहा है कि बहन शैलजा पार्टी अध्यक्ष हैं और मैं अपोजिशन का लीडर हूँ, सीएलपी का लीडर हूँ। दो ही पद होते हैं, दोनों पदों में शैलजा है और भूपेंद्र सिंह हुड्डा है।
तो पिछले, पिछले कुछ दिनों में जो कांग्रेस के विधायक हैं, जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा समर्थित हैं, वो फिर आला कमान से मिले और उन्होंने अपनी बात भी रखी।
भूपेंद्र सिंह हुड्डा समर्थित नहीं, सारे ही एमएलए थे और उन्होंने कोई संगठन में फेरबदल के लिए नहीं कहा, उन्होंने संगठन में मजबूती पैदा करने के लिए कहा, संगठन खड़ा करने के लिए कहा, जो लगातार कई साल से हरियाणा प्रदेश में कांग्रेस पार्टी का संगठन नहीं है, ना डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है, ना ब्लॉक प्रेसिडेंट है, ना और बॉडी स्टेट की बॉडी है, अलग से संगठन जो भी हमारे हैं वो कहीं भी नहीं है। उनके लिए जो है ना एमएलए जा कर के मिले थे कि भाई पार्टी खड़ी करो, पार्टी को काम करने की आवश्यकता है। ये नहीं कि भाई हम Bhupinder hooda को चीफ बनाने के लिए आए हैं, शैलजा को हटाने के लिए आए हैं, वो कहीं भी नज़दीक की बात नहीं। ये सारी प्रेस मीडिया का एक खेल जो करते हैं प्रेस वाले, वही सारा खेल था, इससे अलग कोई नहीं।
2019 के विधानसभा चुनाव से पहले भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने जब रैली की और जब कांग्रेस आला कमान को उन्होंने अपनी ताकत का एहसास कराया, तो उस वक्त कहा जाता है कि आनंद सिंह दांगी ने कहा था कि अगर भूपेंद्र सिंह हुड्डा कांग्रेस छोड़ते हैं तो बेशक छोड़ दें, मैं कांग्रेसी हूं, आनंद सिंह दांगी कांग्रेस में रहेंगे।
नहीं, मैंने ये नहीं कहा कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा कांग्रेस छोड़ते हैं तो बेशक छोड़ दे, मैं कांग्रेस हूँ। मैंने ये कहा था कि मैं कांग्रेस पार्टी में हूँ। मेरे से आप जैसे भाई ने पूछा तो आप कहाँ हो, मैं कांग्रेस पार्टी में हूँ। Rajiv Gandhi ने और कांग्रेस पार्टी ने मेरे बुरे वक्त में बहुत बड़ा साथ दिया है, इसलिए मैं कांग्रेस पार्टी में। और भूपेंद्र सिंह हुड्डा की जहाँ तक बात है, दीपेंद्र की जहाँ तक बात है, यहाँ पर और प्रदेश में अगर कोई जन लीडर है तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा ही है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा को ताकत देनी चाहिए पार्टी ने, मैंने यही कहा था।
देखिए, जींद में रैली हुई इनेलो की और जींद रैली में Chaudhry Birender singh इनेलो की रैली में पहुंचे और बहाना बनाया गया कि चौधरी देवीलाल को वो श्रद्धा सुमन अर्पित करने आए हैं। ये काम वो अपने घर पे भी कर सकते थे या किसी और कार्यक्रम में खुद का भी कर सकते थे। आप ये जो घटनाक्रम हुआ राजनीति के अंदर, इसको भविष्य में किस नज़रिए से देखते हैं?
कुछ नहीं, ये हताशा राजनीति है।
आज वीरेंद्र सिंह om parkash chautala की रैली में जाते हैं, सारी ज़िंदगी वो पिछहत्तर साल के हो गए। आज से पहले कहीं किसी उनके कार्यकर्ता की मीटिंग में या चौधरी देवीलाल का पहली बार थोड़ा ही सम्मान दिवस मनाए, ये तो हर साल मनाते हैं। अब की बार जो जाना मनाना, आज तो इनेलो कहीं है ही नहीं प्रदेश में, ना कोई उनका कोई एमएलए है, ना कोई किसी प्रकार का, ना कोई एमपी है, कहीं भी स्टैंड नहीं करती। और जींद की रैली ने भी ये साबित कर दिया कि आज जनता उनके साथ नहीं है। जिस प्रकार से लाखों लोग जुड़ जाया करते थे, थोड़े से मुट्ठी भर लोग एक शेड के नीचे, मंडी का शेड, और उसमें भी वो पूरा भरा हुआ नहीं है। तो इससे साफ स्पष्ट है कि जनता ने उनको निकाल रखा है, क्योंकि वो जनहित में कभी काम उन्होंने नहीं किया, अपनी अपने लिए उन्होंने हमेशा काम किया, अपने परिवार के उत्थान के लिए किया, मतलब पैसा कमाने के लिए किया, जनता की भलाई के लिए कभी काम नहीं किया। और चौधरी वीरेंद्र सिंह पता नहीं किस मूड में उठ करके चले गए, उनका तो हर आदमी सरप्राइज मानता है, और उनका कहीं आज कोई ज़्यादा बड़ी बात भी राजनीति में मैं समझता हूँ कि नहीं है।
ये, ये जो र-, वो रैली के अंदर आए, इसकी जो कहानी थी वो तीन चार महीने पहले शुरू हो चुकी थी, जब गुड़गांव के अंदर om parkash chautala और बीरेंद्र सिंह की बाकायदा मीटिंग हुई। बीरेंद्र सिंह हो सकता है अलग दल बनाए, इनेलो अलग दल है ही, क्या सीटों का बंटवारा हो जाएगा, इस तरीके की राजनीति होगी, मानते हैं आप?
बीरेंद्र सिंह में अगर कहीं कोई अक्षमता होती तो बीरेंद्र सिंह उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में इस प्रदेश का मुख्यमंत्री होते। उनमें एक कैपेसिटी ही नहीं है।
तो इक्यानवे में तो Rajiv Gandhi होते तो होते।
नहीं, वो भी एक अलग बात है। मैं तो उस टाइम जितना नज़दीक बीरेंद्र सिंह के साथ खड़ा था विधानसभा में, शायद कोई नहीं था, लेकिन उन इनका जो रोल उस वक्त का जो था, उसी वक्त इन्होंने ख़त्म कर लिया अपने आप को।
तो अब अलग पार्टी बन सकती है बीरेंद्र सिंह की?
वो, वो जाने, अगर चौटाला की रैली में चौटाला के साथ ही मिल जाए,
इनेलो में तो मिलेंगे नहीं।
नहीं मिलेंगे तो फिर कहाँ पार्टी बनाएंगे, किसकी पार्टी किसके नाम से। उन्होंने तो देखो आज तक की राजनीति में सर चौधरी छोटूराम के नाम से राजनीति हुई है, कोई बड़ा ऐसा काम नहीं किया जिससे पब्लिक अट्रैक्शन उनकी तरफ हो इतने लंबे राजनीतिक जीवन में।
चलिए मैं एक संभावना और आपसे पूछता हूँ, उधर राव वीरेंद्र सिंह, अ, माफ़ करना, राव इंद्रजीत, वो बगावती सुर अपनाए हुए हैं बीजेपी से, इधर Chaudhry Birender singh अलग आप लगाइए कि अंदर खाने हो चुके हैं, om parkash chautala अलग पार्टी बनाई रहे हैं। कल को अगर Bhupinder hooda अलग पार्टी बना लें तो क्या ये सब मिलकर बीजेपी के खिलाफ चुनाव लड़ सकते हैं?
आप जबरदस्ती क्यों कर रहे हो भूपेंद्र सिंह हुड्डा के अलग से पार्टी बनाने की?
मैं ओपिनियन पूछ रहा हूँ आपको।
Bhupinder hooda अपने आप में सक्षम है आज के दिन, आज के दिन हरियाणा प्रदेश की जनता कांग्रेस पार्टी के साथ है, बीजेपी के खिलाफ है, डट कर के खिलाफ है। और om parkash chautala ये कहता है मेरी जेल ही भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने करवाई, तो कैसे संभव हो सकता है ये दो ये लोग भी इकट्ठे हो जाएंगे? मैं नहीं समझता कि इस तरह का कोई गठबंधन यहाँ हो सकता है। इसने सारे देश में घूम करके सब लीडरों को इनवाइट करने का काम किया om parkash chautala ने 25 सितंबर को। कितने लोग आए, कौन कौन आए?
नहीं आए। जयंत चौधरी नहीं आए, लालू के परिवार से मुलायम सिंह नहीं आए,
कोई भी नहीं आए, कोई भी नहीं आया। जिनका वजूद है इस प्रजातंत्र में, राजनीति में, कोई भी नहीं आया। एक प्रकाश सिंह बादल, वो इनके घरेलू संबंध है, वो अगर वो दूसरे बुलाएंगे, अजय मतलब जेजेपी वाले बुलाएंगे तो वहाँ भी आ जाएंगे, उनका पारिवारिक संबंध है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि कोई वजूद नहीं है अलग से पार्टी अलग से स्टैंड लेने का, वो मामला ख़त्म है।
आपने जेल की बात की om parkash chautala की। om parkash chautala बीजेपी को और जेजेपी को, जेजेपी तो जेजेपी ने तो उनकी पार्टी को तोड़ा, उनको टारगेट करने के बजाय भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर ज़्यादा टारगेट करते हैं।
भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर इसलिए टारगेट करते हैं कि Bhupinder Hooda पब्लिक मैन है। जनता आज हरियाणा प्रदेश की भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नाम पर है, उनको सामने Bhupinder Hooda ही नजर आता है। बीजेपी कहीं नहीं है, जेजेपी का ख़त्म हो गया मामला। कहीं गांव में जा कर के लोगों के बीच में जा कर के अपनी बात करने की हिम्मत नहीं है, किसी प्रकार का कोई फंक्शन करने की उन लोगों की हिम्मत नहीं है। इसलिए उनको नज़र ही एक भूपेंद्र सिंह हुड्डा और उसकी ताकत नज़र आती है पब्लिक की। इसलिए भूपेंद्र राजनीति में ही होता, जो सामने खड़ा व्यक्ति ताकतवर नजर आता उसी की नुक्ताचीनी और उसी की खिलाफत होती है।
और विरोध का स्तर भी उनका इस तरीके का हो चुका है कि वो पारिवारिक बातों पर आ जाते हैं। वो कहते हैं कि जब भूपेंद्र सिंह हुड्डा के पिताजी की डेथ हुई तो उनकी डेड बॉडी को जानबूझ के दो दिन घर में रखा ताकि इनका अंतिम संस्कार दिल्ली किया जा सके।
आखिरी टाइम है om parkash chautala का, सब तरह से भुगत के उसने देख लिया, अब भी उसकी बुद्धि ठिकाने नहीं आती। किस लिए Bhupinder Singh Hooda डेड बॉडी को रख करके रखेंगे? हम तो हर वक्त उनके साथ रहे हैं।
नहीं, विरोध होना चाहिए मगर इस स्तर पे जाके नहीं।
इस स्तर पे जाकर के विरोध करना एक बहुत छोटी मानसिकता है, बहुत छोटी मानसिकता है। वो एक फ्रीडम फाइटर थे चौधरी रणबीर सिंह, जिन्होंने देश की आज़ादी के लिए आठ आठ अलग अलग देश की जेलों में जेल काटी और बड़े से बड़े पद पर जो है ना इस हरियाणा प्रदेश में देश की राजनीति में रहे। उनका रोहतक का जन्म है और रोहतक में ही दाह संस्कार की बात थी, उनका पैतृक स्थान है और इसलिए यहीं पर उनका दाह संस्कार किया गया। और बहुत बड़ी यादगार में जो है ना एक पार्क भी, स्टैचू भी, समाधि भी, सब कुछ यहाँ पर बना हुआ है। जो इस तरह के लोगों को इस तरह की भावना रखना मेरे ख्याल से तो अपनी अगत में भी कांटे बोना है,
अगले जन्म के लिए।
अगले जन्म के लिए भी।
चलिए, अब जो उपचुनाव है ऐलनाबाद का, जहां से अभय सिंह चौटाला ने किसान आंदोलन के समर्थन में इस्तीफा दिया, उसकी तारीखों का ऐलान हो चुका है। वहां पर कांग्रेस को और बाकी पार्टियों को या इनेलो को किस तरी-, किस नज़र से या किस तरीके से आप देखते हैं?
कांग्रेस पार्टी एकजुट होकर के एक आदमी को, बढ़िया जो आदमी लोगों की भावना के अनुसार जुड़ा हुआ है, उस व्यक्ति को टिकट दे दे, कांग्रेस जीत जाएगी, कहीं कोई मुकाबला नहीं है।
कांग्रेस जीत जाएगी, जीतेगी या जीत जाएगी?
बिल्कुल इलेक्शन होएगा तभी ना, अभी तो जीत जाएगी कही जाएगी बात, जीतेगी तो इलेक्शन होने के बाद कहा जाएगा जीतेगी।
हम्म। तो वहाँ पे जैसे अभय सिंह चौटाला ने इस्तीफा दिया किसान आंदोलन के समर्थन में, क्या इस, वो पहले भी विधायक थे वहाँ से, क्या इस आधार पर इनेलो की जीत नहीं बन सकती वहाँ?
और क्या करता, कहीं कुछ उसका था तो नहीं। विधानसभा में दूसरा आदमी उसके साथ खड़े होने वाला नहीं, पब्लिक में कोई दूसरा आदमी उसकी सपोर्ट करने वाला नहीं। वो तो मतलब उंगली कटा करके शहीद होने वाली बात है कि भाई किसान एजिटेशन चल रहा है तो रिजाइन कर दे, आगे आने वाले समय में पब्लिक तेरे को साथ जोड़ करके चलेगी। किसान आंदोलन राजनीतिक आंदोलन नहीं है, खुली बात है ये। किसानों का अपना संगठन के हिसाब से आंदोलन है। वहाँ पर चाहे कोई प्रधानमंत्री है, चाहे कोई और लीडर है, उनकी वहाँ कोई किसी प्रकार की मतलब जहाँ स्टेज जमती है, स्टेज पर खड़ा होकर के भाषण देने की इजाज़त किसान लोग नहीं देते उनको। तो वो किसान समर्थन तो कर सकते हैं राजनीतिक लोग, लेकिन उसमें किसान के साथ राजनीति कोई करे या उनके नाम से कोई राजनीति करे तो वो कहीं भी कोई एक परसेंट भी बात नहीं है। वो तो एक उंगली कटा करके शहीद होने वाली बात है। आज कोई उसको पूछता नहीं, कोई कहीं पर उसका कोई ठिकाना नहीं है।
बीजेपी का क्या रहेगा ऐलनाबाद चुनाव में?
कांग्रेस जीतेगी, अगर एकजुट होकर के लड़ते हैं तो कांग्रेस जीतेगी। बीजेपी तो कहीं है ही नहीं। बीजेपी कहाँ है? किसी गांव में जा करके अपनी बात कहेंगे तो पता लगेगा बीजेपी जेजेपी को। आप देखने नहीं लग रहे हैं। कहीं सरकार है क्या हरियाणा प्रदेश में? सरकार वो होती है लोगों में जा करके लोगों की बात करके लोगों के हित के लिए काम करे, लोगों की भावना अनुसार आवाज़ उठा करके अपना काम करे। सरकार की कहीं हिम्मत नहीं है कहीं जा करके अपनी बात करने की, कहाँ जीतेगी?
तो बीजेपी अभय चौटाला को जितवाएगी ताकि, ताकि जो एक वोट बैंक है वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा और अभय सिंह चौटाला में बटा रहे और बीजेपी को फायदा मिलता रहे।
हो सकता है, हो सकता है बीजेपी उसको सपोर्ट कर दे, लेकिन कांग्रेस अगर संगठित रूप से लड़ती है तो कांग्रेस की वहाँ जीत होएगी निश्चित रूप से।
कांग्रेस तो पिछले चुनाव में तीसरे नंबर पर थी।
चलो थोड़ी बहुत लेग पुलिंग हो पिछले चुनाव में और अब में बहुत फर्क है। जब तो पिछहत्तर पार करने लग रहे थे, सारा सब कुछ वो बातें थी, दूसरी तरह की बातें थी। कहाँ गई पिछहत्तर पार? अस्सी सीट में लोकसभा में जीते और फिर उसके बाद तीस पैंतीस सीट इनकी बीजेपी की आई। लोगों को बैक आ करके हमेशा काट के हंडी बार बार नहीं चढ़ते। बीजेपी खत्म है प्रदेश के अंदर और आगे आने वाला समय कांग्रेस पार्टी का है,
2024 में कांग्रेस की सरकार और सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा।
निश्चित रूप से। चलो वो समय की बात है, लेकिन अगर वास्तव में कहीं कोई देखा जाए तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बराबर का कोई लीडर हरियाणा में नहीं है।
तो चलिए दांगी साहब, आपने समय दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दांगी साहब का कहना है कि 24 में कांग्रेस की सरकार आएगी, उपचुनाव जो ऐलनाबाद का है वो भी कांग्रेस जीतेगी। और साफ तौर से इनका कहना है कि जो किसान आंदोलन है वो किसान आंदोलन जिस तरीके से बीजेपी आरोप लगाती है कि कांग्रेस इसके पीछे है, वो नहीं है, बल्कि विशुद्ध ये किसान आंदोलन है, किसान नेताओं का, किसान संगठनों का आंदोलन है। फिर हाजिर होंगे किसी नए मुद्दे के साथ, किसी नई शख्सियत के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, वंदे मातरम।